स्वागत है आप सभी का कम्टिशन कॉम्टिटी के यूट्यूब चैनल पे हम लोग बात कर रहे हैं रीट्स के बारे में तो हम लोग आज रीट्स के बारे में बात करेंगे ध्यान दिजेगा REITS जैसा कि हम लोग उने पिछले बारे वीडियो में बात किया था Article 32 के बारे में हमने उसमें बताया था कि Article 32 हमें कहता है कि अगर आपके Fundamental Light का उलंगन हो रहा है मेरी बात को अच्छे तरीके से समझेगा अगर आपके Fundamental Light का उलंगन हो रहा है तो आप Supreme Court या High Court जा सकते है और Supreme Court या High Court को इस बात का अधिकार है कि वो REIT जारी करे For the Protection of Fundamental Light तो वही REIT हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं इस बात को ध्यान रखिएगा तो अगर आपसे कोई कोशन पूचे कि REIT क्या है तो REIT एक परकार कि नयाय का ज़रना यहाँ पर इसको नयाय का ज़रना कहा जाता है यह बात हम यहाँ पर बताया थे आपको नयाय का ज़रना है लेकिन REIT है क्या तो REIT Fundamental Light के Protection के लिए है यानि कि Supreme Court और High Court के इस बात का अधिकार है क्यों Fundamental Light के Protection के लिए जारी कर सकता है, REIT और प्रोटेक्ट कर सकता है, ये बात आप अच्छे तरीके से जनिए, अब REIT कितने परकार को होते हैं, तो 5 परकार को होते हैं, कितने परकार को होते हैं, 5 परकार के, ठीक है, चलिए, सबसे पहला, आएके करके हम बात करेंगे, सबसे पहला हमारा REIT क्या ह हीवियस कॉर्पस पहला है हमारा हीवियस कॉर्पस तो यहां पर देखिए बंदी पर्त्यक्षिकरन हिंदि इंगलिस दोनों में लिखा हुआ है परसान होने के जुरूरत नहीं है बंदी पर्त्यक्षिकरन एक बात आप अच्छे तरीके से समझ दिजेगा कि जब हम रीट की बात करेंगे ना, तो हम क्या पढ़ाएंगे कि जो REIT है, उसका मतलब क्या होता है, किसके खिलाफ में जारी होगा, वो दूसरा और क्यों जारी होगा, तो ये तीन बाते हम जरूर आपको REIT से ले करके बताएंगे, और पांचों REIT में हम ये तीन बात बताएंगे, हमने या प का मतलब यह है कि बंदी को प्रस्तूत किया जाए, जिसको आपने बंद करके रखा हुआ है, जिसको आपने हिरासत में रखा है, उसको प्रस्तूत किया जाए, यह बात कह रहे है, सुप्रीम कोट, तो इसका मतलब होता है, to have the body of को प्रस्तूत किया जाए, यही कोशन एक्जा detention of a person, यानि कि किसी बेक्टी को अगर गयर कानूनी रॉप से हिरासत में रखा गया है तो उसके खिलाप में यह जारी होगा गयर कानूनी रॉप से रखे गया क्या होता है, आप देखते हैं कि मान के चलो, example के रूप में कि किसी को हम जेल में बंद कर लिए और वो गैर कानूनी है, तो यह रीट जारी किया जा सकता है, ठीक है, एक बात को समझेगा, किसको यह रीट जारी होगा, क्यूं होगा, यह तो समझ में आ गया, क्यूं होगा, क्यूं होगा, यह तो समझ में आ गया, किसको जारी होगा, तो सा या पबलिक हो, कोई भी हो, जो ये काम किया है, ये काम मतलब illegal रूप से किसी को arrest करके रखा हुआ है, उसके खिलाप में REIT जारी हो सकता है, तो REIT या तो public official यानि गौवर्मेंट के कोई official उसके खिलाप में, या कोई private है, उसके खिलाप में जारी हो सकता है, क्यों? क्योंकि आ मतलब क्या है, मतलब है, बंदी को, यानि को प्रस्तूत किया जाए, सो सरीर प्रस्तूत किया जाए, ये बात ध्यार में रखेगा, अब ये जो फोटो लगाया है, इसमें ये क्या कहना चाहता है, ये लड़की चिला के कह रहे है, ये किसको, इस government के official को, लेके आप देख र अरेस्ट किया है, तो हम आवाज उठाते हैं, और Supreme Court के कहते हैं, कि हमको release करें, क्योंकि तुम गलत तरीके से हमको arrest किया है, illegal detention, गलत तरीके से आपने हमें arrest किया है, तो government official को कह रहा है, कि आप गलत तरीके से हमको arrest किया है, ये लड़की चिला चिला के कह रहे है, और ये जा हमारे साथ high court है, हमारे साथ article 32 है, for the supreme court हमारे पास article 226 है, for the high court, इस बात को अच्छे तरीके समझेगा, तो ये हमारा heaviest corpus है, यानि कि कि किसी को बंदी बनाने के खिलाप में है, गलत तरीके से बंदी बनाने के खिलाप में है, उसके बाद अगला हमारे पास जो REIT है, वो है manmus, यानि परमादेश, ये परमादेश REIT क्या कहता है, ये कहता है, हम आदेश देते हैं, be command, हम आदेश देते हैं, किसको कहता है हम आदेश देते हैं, तो ये वही बात में किसको और क्यूं, तो किसको कहता है, तो government official को कहता है कि हम आदेश देते हैं, क्या आदेश देते है कि आप अपना duty को perform करे आप जो अपनी duty perform नहीं कर रहे है उसके वज़ा से fundamental light का उलंगन हो रहा है तो आप अपने duty को perform करे इसलिए हम आपको आदेश देते हैं for the performance of your duty कि आप perform करे अब यहाँ पे photo देखते हैं और यह कैसा मैं मान लेता हूux क्यां कि government official को जारी हो रहा है इस है पार बेंच पर रहा कर करे एक बहुले वाले बच्चें आपर बैठके पर रहा है और यह सो रहा है लगता है रत वाला रूते नहीं है इसको कोन इसको इतना पिला जयता है कहां से पैसा लेका आता है, बिहार में तो दारू बंद है, पता नहीं किसी दूसरे स्टेट से लेके आ गया होगा, खैर, गुजरात में भी बंद है, खैर, तो ये ऐसा करके सो रहा है, बात समझ में आ रहा है, तो इसको गौर्मेंट कहती है, कि हम तुमको आदेश देते हैं सुप्रिम कोड, सुप्रिम कोड कहती हम तुमको आदेश देते हैं, कि तुम अपना ड्यूटी सही तरीके से निभाओ, इसको आप अच्छे तरीके से ड्यूटी कीजिए, नहीं तो फिर क्या होगा, तुम सब समझ जाएगा, तुमारा भांक अनसाज़वारा है, सब उतर इस बात को अच्छे तरीके से स्यामज में आएगा, तो परमादेश है, किसको आदेश दे रहा है, गौर्मेंट ऑफिसिल को, क्या करने के लिए, अपनी ड्यूटी को परफॉर्म करने के लिए, इसका मतलब होता है, परमानित होना या सुचित होना, यानि कि हमें परमानित हो गया है या सुचित हो गया है किसे परमानित हो गया है या तो सुप्रीम कोट को हो गया है या हाई कोट कोड़ा है क्यों क्यों क्योंकि रीट तो वही जारी करेगी तर सर्शियोरेरी क्या कहता है परमानित होना सुचित होना सर्शियोरेरी कहता है मतलब क्या है मतलब यह है क कि ये मामलों के अस्थनांत्रन या आदेश को रद करने को लेकर के ये रीट इसू करता है कौन इसू करता है तो उच न्यालय या उस्तम न्यालय अपने नीचे के न्यालय को मामला क्या है वो देखे मामला ये है कि आपका सरस्यूरडी की बात करते हैं कि आपका, जैसे मान के example की बात करते है, कि आपने किसी ऐसे case पे आदेश दे दिया है, जिसके लिए आप, मतलब, आप उसके लिए responsible नहीं थे, मतलब की, lower court को, higher court, यानि supreme court, या high court कहता है, lower court को, कि आप ऐसे case को handle कर रहे हैं, आपने ऐसे case के उपर आदेश दे रहे हैं, या अपना, क्या बोलते हैं, decision दे दिया है, जो आपके, जो कारे छेतर फल है, या कारे छेतर है, उससे बाहर का है, तो आप उस आदेश को रद करें, या उस मामले को अस्थनांतरन करें, तो यह जो दिख रहा है, डाकिया, यह लेकर के जा रहा है मामला को, कहां से लेकर जा रहा है, तो छोटे court से, यानि कि, छोटे court से मामला को कहां लेकर जा रहा है, बड़े court पे, बड़े court पे लेकर जा रहा है, मामला का अस्थनांतरन ह यह लेके जा रहा है, ठीक है, तो जो उत्प्रेशन है, यानि सरस्योररी है, वो मामले के अस्थनांतरन को लेकर के है, और आदेश के रद करने के लोगे है, तो क्यों आदेश का रद होगा, क्योंकि छोटे कोट ने वैसे मामले के ऊपर आदेश दिया है, जो मामला उसके कार चूलिया, तुम तो इतने में रहो, तो इस आदेश को रद करो, और मामला को अस्थनांत्रन करो, तो सरसियोरेरी, आदेश को रद करने, और मामले को अस्थनांत्रन करने के लिए, बात कहता है, वैसे मामली जो आपके अधिकार छेत्र से, बाहर का है, प्रोहिबीशन, प्रत प्रतिसेद क्या कहता है? वो देखना, प्रतिसेद कहता है मना करना, यानि कि रोकना या मना करना, तो फिर से किसको जारी होगा? तो छोटे कोट को, यानि कि छोटे नियाले को, छोटे नियाले का मतलब सुप्रीम कोट के लिए छोटा नियाले हाई कोट होता है हाई कोट के लिए छोटा नियाले अधिनेस्त कोट होता है जो सेशन कोट वेगरे कहलाते हैं जो जिले में होता है वो ठीक है ना तो छोटे नियाले को ये आदेश जारी होता है क्या आदेश जारी होता है, कि तुम अपने अधिकार छेतर से बाहर के मामले को मत सुनो, जैसे example, ये मान के चलो की छोटा नियाला है, और ये एक, मान के चलो ये NGT है, National Green Tribunal, ठीक है, ये भी एक तरीके का नियाधिकरन है, आपको मालूम है, तो NGT है National Green Tribunal, और NGT मामला किस पे दे रहा है, तलाग पे, या डिवोर्स पे, तो अब यहाँ पे देखिए, ये Green Tribunal है, यानि कि इसको पड़या बरन देखना है, पड़या बरन देखना है, लेकिन ये मामला किसको क्या देख रहा है, डिवोर्स का, तो यहाँ पर यह क्या कह रहा है, Supreme Court, या बड़ा कोट तुमको पड़याबरन देखने के लिए कहे थे, अब तुम डिवोर्स का मामला देख रहा है, तुम्हाँ दिमाग खड़ाब है, भांग पी लिया है, का किया है तुम, कौन सा इसा नसा करता है तुम, कि तुम पगलाए हुए है, है ना, तो कहता है कि तुम अपना अवकाद म बाहर मत निकलो, तो बस यही, रोकना, मना करना, यानि कि प्रोभीशन, प्रतिसेद, हम मना कर रहे है, क्या मना कर रहे है, उच नियाले दोरा, निमन नियाले को जारी किया जाता है, क्या जारी किया जाता है, अपने निया खेतर से आगे के काड़ियों को रोकना, तुमारा क्या कहता है मैं गवार सरस्योरी पर पीछे चलता हूं सरस्योरी क्या कहता है सरस्योरी कहता है कि तुमने अधिकार छेत्र से बाहर जाकर के मामले को देखा है तो उसको ट्रांसफर करो दो बाते हैं, दोनों में बड़ा सधारन सा अंतर इसको समझे, एक है कि तुमको मना करते हैं कि तु अपने अधिकार छेतर से बाहर मत जाओ, that is प्रतिसेद, प्रोईबिशन, और एक है कि अधिकार छेतर से बाहर चला गया, अब क्या होगा, तो अब तुम उसको आदेश को रद करतो, और मामला को हम तक पहुचा दो, नहीं तो बहुत गरवर कर देंगे, क्या कि तुम भांग पी करके आदेश दिया है, बात समझ में आ गया कि नहीं आ गया, तो इसको समझेगा, तो सरसियोररी और प्रतिसेद, इस दोनों में अंतर होता है, ठीक है, तो बड़ा स किस अधिकार से, by what authority, आप किस अधिकार से, मान के चलो कि यह यहां पे, एक पोस्ट है, ठीक है, यह यहां पे एक पोस्ट है, और इस पोस्ट पे, यह इस गद्धी पे बैठेगा कोई, इस पे बैठेगा, तो यह क्या कहता है, यह लड़का कहता हम यहां बैठेंगे, और तुम कैसे बैठेगा, यह कहता है, नहीं हम बैठेंगे, और यह कहता हम बैठने नहीं देंगे, तो यह कहता है, यह लड़की कहती है, तुम किस अधिकार से यहां बैठोगे, यह कहता है, यह कहती है, लड़की, इसको, तो यहां पे सुप्रिम कोट क्या करेगा, जब इस Post के लिए लए रहा है काता है कि हमको फोस्ट चाहिए को और यह nis का Post और यह UPSC यानी यह लड़की कह है कि हम तुमको का Centrum का Post कैसे दे दे किस अधिकारसे दे, तो यह मामला चला गया Court पे अब Court पे चला गया तो Supreme Court का QO Warranty जारी किया किसको जारी किया UPSC को, Union Public Service Commission को, इस लड़कियों को जारी किया, क्या का जारी किया, कहा कि किस अधिकार से आप इसको रोक रहे हैं, या किस अधिकार से यह इस पोस्ट पे बैठा हुआ है, दोनों बाते, by what authority, किस अधिकार से इस पोस्ट पे बैठा हुआ है, अगर कोई है त और अगर नहीं, यह legally is post-clag नहीं है, तो इसको हटा हिए, तो QR क्या काता है, it is issued by the court, inquired into legality of claim of person to public office, क्या बोला, मतलब कि claim of a person, यह person जो claim कर रहा है, कि हम इस कुर्सी पे बैठेंगे, और यह मना कर रही है, तो यह inquire करने के लिए, यह अधिकार प्रिक्षा जारी होता है, यानि कि Supreme Court कहेगा, UPSC को, कि भाईया, वो बैठना चाह रहा है, तुम कहे मना कर रहे हो, तो Supreme Court अपना कुछ नो कुछ बात बोलेगा, तो कहेगा, कि QR रंटो के द्वारा, ठीक है, जाचो, जाचो, क्या कह रहा है, अगर कह रहा है, कि नहीं हम बैठने लाइक है, तो उसको बैठा, और नहीं है, तो फिर उसको भागा, ठीक है, यही बात यहाँ पर कह रहा है, यानि कि, पोस्ट पे किस अथार्टी से तुम बैठोगे, वो कह रहा है, यह UPSC है, और यह कंडिडेट है, क्यों आरंटो, तो आप देख लिए कि यहाँ पर, रीट के बारे में हम किया जाए, उसके बाद दूसरा हम लोगों ने किसके बाद किया था, मैंडमस, परमादेश, हम आदेश देते कि अपने परफॉमेंस अच्छे से करो, सरसी ओरेरी, किसको जारी होता है, उच नियाले को जारी होता है, किसलिए, क्योंकि तुमने अधिकार चेतर से बाहर जा करके काम नहीं करो, उसके बाद QO वारंटो, यानि कि हम तुमको कहते हैं, कि तुम चानवीन करो, कि यह जो लरका कह रहा है, कि हम इस पोस्ट पर बैठेंगे, क्यों बैठेंगे, और तुम मना कर रहे हो, तो तुम चानवीन करके तम मना करो, ठीक है, तो यह हो गया QO वार यह रीट के बारे में हम लोगों ने बात अभी किया है। अगला हमारा है Part 4 यानि की Directive Principle of State Policy राज के निती निर्देशक तत्तो Directive Principle of State Policy राज के निती निर्देशक तत्तो Part 4 Directive Principle of State Policy हम लोग ने Part 3 तक बात कर लिया, आर्टिकल से बात किया Part 4 में भी कुछ आर्टिकल से बात करेंगे लेकि इसके बारे में कुछ-कुछ बाते कुछ ही आर्टिकल से बात करेंगे और कुछ पॉइंट्स आपके साथ हम सियर करेंगे। चले ठीक है, DPSP की बात सबसे पहले तो एक्जाम में यही कोशन पूछ लेता है कि DPSP कौन से Part के अंतरगत है तो Part 4 के अंतरगत DPSP है सबसे पहले एक्जाम में यही कोशन पूछ लेता है फिर दूसरा कोशन हमारा है कि कौन से आर्टिकल के नतर गताता है तो 36 से 51 के नतर गताता है और ये कहां से लिया गया है तो आयलेंड से जैसा कि हम लोगों ने बात किया था कि यह न्यायोग है. अगर fundamental right का उलंगन होता है, तो आप supreme court या high court में जा सकते हैं. ऐसा हम लोगों ने बात किया था. लेकिन जब हम बात करते हैं DPSP का, तो DPSP न्यायोग नहीं है. आप इसके उलंगन में सुप्रीम court या high court नहीं जा सकते हैं, तो यह निया योग नहीं है, तो पहला अंतर हो गया, दूसरा बात यह है कि DPSP जो है एक कल्यानकारी राज की अभधारना को प्रस्तूत करता है, कल्यानकारी राज की अभधारना, यह कल्यानकारी राज की अभधारना क्या है, तो यह DPSP यह कहता है कि हम जो भी नियम बता र कि नहीं fundamental right का implementation करना एकदम जरूरी है नहीं तो article 32 हमारे पास है लेकिन यह optional है optional का मतलब क्या है कि यह कहता है कि अगर हमारे द्वारा सुझाए गए नियम कानून को आप अपने नीतियों में implement करते हैं तो देश अच्छे तरीके से चलेगा यानि कि estate का development होगा यह कहता है तो एक कल्यानकारी राज की बात करता है यानि कि welfare state की बात करता है कौन? DPSP और यह question exam में कई बार आया है कई बारी यह आया है DPSP के बारे में कि यह welfare state के बारे में बात करता है अब हम लोग बात करते हैं कि दोनों में अंतर क्या है जो ऐसा कि हमने यहाँ पे लिखा है इंगलिस में ही लिखा है वो अंतर को बहुत ज़्यादा समझने की ज़रुवत नहीं है तो fundamental right जहां तक negative है जबकि DPSP क्या है? positive है negative और positive का मतलब क्या होता है? तो negative का अंतलब ही होता है कि fundamental right में कहा गया है कि आप ये करने से नहीं रोक सकते हैं आप ये बोलने से नहीं रोक सकते हैं यहाँ वहाँ जाने से नहीं रोक सकते हैं यह नहीं कर सकते हैं वो नहीं कर सकते हैं ऐसा करके किसको कहा है? state को और DPSP positive है, किसले positive है? क्योंकि DPSP में कहता है state को, आप ये कीजिए, आप वो कीजिए, जैसे समान काम के लिए समान बेतन दीजिए, state को कह रहा है, जैसे गराम पंचात की गठन की बात कीजिए, जैसे nutrition को बनाने का काम कीजिए, जैसे जो नसा है उसको समाप्त करने का काम की तो ये कहता है, ये positively कि आप ये ये कीजिए, किसको कहता है, state को कहता है, और ये कहता है negatively, ये ये काम आप नहीं कर सकते हैं, किसी को जाने आने से नहीं रोग सकते हैं, किसी को assemble होने से नहीं रोग सकते हैं, अव्यक्ति की सुतंतरता है, समानता है, आप सरकाई नोक्री में भेदभाव नहीं कर सकते हैं, तो यह negative है, किसके लिए, तो state के लिए, तो यहाँ मना होता है, यहाँ पर करने के लिए कहा जा है, इसलिए यह negative है और यह positive nature में है, दूसरा है, fundamental right concerned about political justice, यानि कि यहाँ पर political justice की बात है, while DPSPR concerned more about social and economic justice, अब fundamental right क्या है कि political justice की बात करता है, यानि कि राजनेतिक जो निया है, उसके बारे में बात करता है, ठीक है, राजनेतिक रूप से आपको क्या-क्या निया मिलना चाहिए, राजनेतिक क्या रोक नहीं सकती है आपको, और DPSP क्या कहता है, समाजिक रूप से उत्थान कैसे होगा, आर्थिक रूप से उत्थान कैसे हो कि नियायोग है और यह नियायोग नहीं है यह बात हम लोगो ने शुरू में आपसे कर लिया है तो यह DPSP की बात हम लोगो ने यहाँ पर छोटा सा बात किया अब हम देखते हैं आर्टिकल चुकि 36 से 51 है तो इसके आर्टिकल को बात करते हैं यहां पर एक बात देखेगा, उपर में ने कुछ बात लिखा है, यह कभी-कभी एक्जाम के कोशन बन जाते हैं, कि DPSP के कौन-कौन से आर्टिकल समाजबादी है, कौन-कौन सा आर्टिकल गांधी जी के जो विचार है, उसके उपर में डिपेंड है, या उसके उपर हिसाब उसके आधार पे हैं, और कौन-कौन से आर्टिकल है, जो liberal है, उदारबादी है, तो गांधी जी के बिचारों पर एक्जाम में कोशन कई बार पूछा है, कि कौन ऐसा आर्टिकल है, जो गांधियन थिओरी के उपर बेस्ड है, गांधी जी के जो विचार है, उसके उपर मे मिल जांगे ठीक है 44 45 48 48 49 50 51 और सोचलिस्ट कौन है 30 38 39 39 41 42 43 47 ठीक है तो इस बात यहां पर दो दोनों एक जगा आगा है सोचलिस्ट और गांधियन भी एक जगा चलिए कोई दिकत नहीं है तो इस बात को आप ध्यान में रखेगा और आपको में बात और बता दे कि आप चाहे चाहे जगैसिक रहां कीप्र कर रहे है करें चाहे किसी प्रणी के लिए चाहें कि एक्जामी में कर रहे हों यहां से प्लिटक्ल साइनस का कोसान पुछेगा जहां से भीक मैसी नहीं पर आजाएगा काम आ जायगा इसलिए आप ये मस सूचिए कि ये exam का नहीं वो exam का वो exam का नहीं ये exam का जो भी बच्चे देखते हैं बड़े गौष से देखिएगा और अगर आपको अच्छा लगए तो आप कमेंट कीजिए अच्छा कमेंट नहीं करते हैं आप लोग देखिए लाइक कितन करने से क्या होता है, कि लगता है कि आप देख रहे हैं, और हमें क्या करना चाहिए, जब question पूझते हैं तो हमें हमें लगता है, हमें यह इस तरीके से बताना चाहिए इसका जवाब होना चाहिए, तो ये हमारे लिए informative होती है, आपके comment तो comment बहुत जरूरी चीज़ है, तो comment करें आप लोग, ठीक है, चलिए, अब देखते हैं article 37, article 37 की बात करते हैं, तो ये क्या कहता है, ये कहता है, ये कहता है कि ये तत्व, देश के सासने मूलभूत है, और बिधी बनाने की इन तत्वों को लाओ करना राज के लिए करता भी ह होगा, मतलब कि जो बात हमने सुरू में किया, कि ये कल्यानकारी राज की अभधारना की बात करता है, और ये कहता है, कि जो भी नियव हम आपको बताएंगे, अगर वह आप अपने नीतियों में समाहित करेंगे, तो आपके लिए अच्छा होगा, ये बात article 37 कहता है, कि the principles there in lay down are never does less fundamental in the governance, यहाँ पर fundamental in the governance, काट करके exam का question बना दिया, क्या question बना दिया है, कि कौन सा article या कौन से part या कौन सा इन में से भारत सरकार के नीतियों के लिए fundamental है, मौलिक है, तो DPSP, क्योंकि article 37 क्या कहता है, fundamental in governance, सरकार सरकार के लिए क्या है, मौलिक है, इसको लाव करे, तो governments of the country and it shall be duty of the state to apply this principle in making law, यानि कि state का ये duty होगा, ये कर्तब होगा कि इसको अपने नियम में लागू करे, ठीक है, अगर नहीं कि लागू करेगा, तो ऐसा नहीं है कि आप Supreme Court चले जाएंगे, क्योंकि मैंने पहले कहा कि ये justiciable नहीं है, तो article 37 क्या कहता है, कि DPSP में सु जाएंगे, जितने भी विवस्ता है, उसको अगर state या country अपने नियमों में include करती है, तो वो उनके लिए अच्छा रहेगा, सासन अच्छे से चलेगा, ये article 37 क्याता है, article 38 क्या कहता है, राज लोग कल्यान के विविर्दी के लिए समाजिक विवस्ता बनाएगा, यहाँ प विलफियर के लिए सरकार काम करेगी, ये article 38 कहता है, और विर्दी के लिए समाजिक विवस्ता बनाएगा, काम करने का मतलब यही होता है, चलिए, अब यहाँ पर बात करते है, article 39 exam का question पूछा है, जो की बात में पहले करते आ रहा हूं, इस्त्री और पुरुसभी को समान र तो नहीं है, लेकिन fundamental rights से अलग एक तरीके का अधिकार है, तो कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि fundamental rights से अलग जो BCS अधिकार है, वो कौन सा है, तो आर्टिकल 39 के एक अंतरगत जो अधिकार दिया गया है, दूसरा अधिकार, हलाकि अधिकार तो नहीं है ये, लेकिन एक तर समान बेतन देना होगा, और आप जानते हैं कि बहुत सारे जगों पे, मैं हर जगा की बात नहीं कर रहा हूं, बहुत सारे जगों पे ऐसा भेदभा होता है कि समान काम के लिए समान बेतन नहीं दिया जाता है, ये बात भी आप जानते हैं, चलिए, यहां पे बात दो बाते हो गई कि fundamental rights से अलग भी कुछ अधिकार है जिविका के लिए समान रूप से और समान रूप से बेतन पाने का भी अधिकार है तो ये बात भी आप ध्यान रखेगा Article 39 एक्जाम के लिए बहुत ज़्यादा important हो जाता है उसके बाद 39 के A यहाँ पर बड़ा यह है यह चोटा है ठीक है यह बाद में एड किया गया है यह क्या कहता है कि निशुल्क बिधी सहाता यानि कि free of cost legal ad दीजे यानि कि आप अपने देश के जनता को जो legal ad है जो बिधी सहाता है वो free of cost देने की कोशिस करें और जानते हैं कि government ऐसा करती भी है बहुत सारे जगों पर आप देखिएगा कि जो government है वो legal मतलब सहाता परदान करती है बहुत सारे जगों पर तो यह article 39 है बहुत सारे जगों पर अगर सहाता नहीं परदान होता है तो यह optional है जैसा कि मैंने आपको पहले कहा the very important article जिसके उपर वे exam का question कई बार बना है BVI जो गांधियन theory है गराम पंचायतों का गठन article 40 organization of village पंचायत और इसी article के अधार पे अपने देश में गराम पंचायतों का गठन हुआ है जो कि आगे चलकर करके part 9 में आप देखते हैं article 243 के अंतरगत देखते हैं जहां पे गराम पंचायतों की गठन की बात की गई है तो ध्यान लखिएगा जो 243 है वहां पे गराम पंचायतों का सनचना कैसा होगा गठन कैसे होगा कौन उसका परधान होगा किस तरीके से उसकी विवस्था की जाएगी ये सारी परक्रिया है जिसको एक अलग हेडिन दे दिया गया है भाग 9 गराम पंचायती राज लेकिन पंचायती राज की गठन का परभधान DPSP में किया गया है जिसमें गांधी जी हमेशा कहते थे कि पंचायती राज विवस्था होना चाहिए यानि कि गांव के लोगों के पास इस बात का अधिकार होना चाहिए कि उनके उपर सासन करने वाला लोग उनके बीच से ही हो तभी उनके दुख दर्द को तभी उनके कमी को वो जान पाएंगे और बेहतर तरीके से बेवस्था को चलाया जा सकता है ये बात गांधी जी हमेशा कहते थे इसलिए आर्टिकल 40 बहुत इंपोर्टेंट होता है एक्जाम पॉइंट ओ व्यू से बहुत ज़ादा इंपोर्टेंट है जो इंपोर्टेंट है हम उसके उपर ही बात करेंगे बाकि लिख मैं सब दिया हूँ ठीक है तो यहां तक हमने 40 तक बात कर लिया 41 आप लिख सकते है मैं आगे बढ़ता हूँ ठीक है चलिए अब यहां पे ध्यान देखिएगा कि कुछ मैं और इंपोर्टेंट बात करू 44 यह बहुत इंपोर्टेंट है हलाकि और भी इंपोर्टेंट अगर आपको दिख रहा होगा तो आप इसको लिख लीजएगा मेरे हिसाब से 44 बहुत इंपोर्टेंट है किसलिए 44 बहुत इंपोर्टेंट है क्योंकि एक समान कानून की बात हो रही है एक समान सिवील सहीता और आप जानते हैं इसको लेकर के देश में हमेशा कुछ ना कुछ बिवाद उठते रहता है हमेशा कुछ ना कुछ बात होते रहता है कि एक समान कानून क्यों नहीं है एक समान कानून होना चाहिए अपने देश में लेकिन ऐसा हो सकता है क्या ऐसा होना मुश्किल है किसलिए मुश्किल है देखो नामुम्किन कुछ नहीं है असंभब कुछ नहीं है impossible कुछ नहीं है, मुश्किल है, मुश्किल किसलिये है, क्योंकि अपने देश में बहुत सारे धर्म के लोग है, एक, बहुत सारे cultural, या नि संस्किर्थी के लोग है, बहुत सारे माननताएं के लोग है, बहुत सारी चीजें हैं, जो अलग-अलग तरीके से इवौल्व होता है, जो ST गूरूप है, उनकी माननताएं अलग है, जो धार्मी कूरूप में भी हिंदू-मुसल्मान सिखिसाए, उनकी माननताएं अलग है, उनके उपर सासन, उनकी विवस्था, उनके समाजिक जो पूरी हाईरारिकी है उनकी समाजिक जो विवस्था है वो अलग है तो एक समान कानून लाकर के हम उनके उस विवस्था के उपर अगर चोट करेंगे तो कहीं नहीं कहीं fundamental right पे एक चोट होगा और article 29 वहाँ पर कहेगा अलब संख्यक बर्गों के हितों का संरक्षान वहीं पर बात हो जाएगा article 14 14 14 कि किस तरीके से आप समानता देख रहे हैं जहाँ पर मैंने कहा था ना कि बच्चे और बड़े के लिए कि कानून होगा तो यहाँ पर ध्यान रखेगा एक समान सिविल सहिता की बात तो हो रही है लेकिन यह संभब असंभब सब तो नहीं बोल रहे हैं यह संभब होना थोरा मुश्किल इसनी लगता है क्योंकि हमारे यहाँ बीवीदिता बहुत है और बीवीदिता जो है वो अलग-अलग परकार का है अगर एक परकार की भी बीवीदिता होती एक दो परकार की तो उसको solve किया जा सकता है यहाँ पे मतलब diversity एकदम मतलब different है ठीक है ना तो वहाँ पे सब को एक ही छत के उपर एक ही डंडे से सब को हाक देना थोरा सा मुश्किल काम मुझे लगता है बाकि सरकार अगर चाहे तो कर सकती है सरकार की उपर में चलिए यहाँ पे एकजाम का कोसर बनाता हूँ कि गोवा एक मात्र एस्टेट है जहाँ पे uniform civil code लागू है तो uniform civil code जहाँ पे इंगलीस में लिखा हुआ है वो कौन देश में इसको implement करना मुश्किल है जैसा कि अब जानते है हमारे यहाँ बीवी धिताओ को लेकर कि यह बाते की जाती है चलिए आगे हम लोग बात करें तो यहाँ पे देखिएगा कि आर्टिकल 45 क्या कहता है आर्टिकल 46, 47 और 48 मैं चारो आर्टिकल को फटा-फट बतायता हूं बहुत इंपोर्टेंट है 45 किसलिए क्योंकि मैंने आपको कहा था कि fundamental right में एक चीज जोड़ा गया था 86 संविधान संसोधन से और वो क्या था right to education यानि कि मैं लिगता हूं education right to education जोड़ा गया था 86 संविधान संसोधन से यह बात समझ में आ गया और उसके बाद मैंने आपको कहा था कि इसी 86 संविधान संसोधन से fundamental duties में 11 duties जोड़ा गया था 11 duties जो यही है हाला कि वो हम आपको बताएंगे और यहां पर भी 6 वर से कम के बालकों के सिक्षा का प्राभधान किया गया है तो अगर आपसे पूछा जाए कि सिक्षा का जो प्राभधान है वो कहां कहां है तो fundamental light में भी है DPSP में भी है और fundamental duties में fundamental light में 21 का A 21 का A DPSP में 45 और fundamental duties में 11th duty और fundamental duties article है 51 का A मेरी बात समझ में आ रहा है तो छे बर्ष से कम उम्र क्यायों के बाल कोगे सिक्षा को ले करके बात की गई यानि कि बच्चों के सिक्षा को ले करके सिक्षा को ले करके तीन जगा हमारे समिधान में बात की गई है और बहुत ही सिक्षा और अर्थ मतलब आर्थिक संबन्धि जो अविविःदी है, उसको लेकर के सरपार कुछ कानून बना सकती है, सरकार उसको लेकर के सटेप ले सकती है, और इसी सटेप को लेकरने के लिए आप यहाँ पर देख रहे हैं, कि जगा-जगा पे सरकार जो है ना, खास करके स्टेट गौश्मेंट अपने यहां बाहरी लोगों को मना कर रहा है आप सुन्यों होंगे कि हडियाना काता है कि हम 70% जो रिजर्बेसन रिक्रत और नौकरी में वह अपने लोगों को देंगे जारकन कहता है कि हम अपने लोगों को नोकरी देंगे आंदर परदेश कहता है कि हम अपने लोगों को ज़्यादा नोकरी देंगे तो यह क्या है अपने लोगों को सुरक्षा देने के लिए यह काम किया जा रहा है अब आप कहें कि अपने लोगों में अनसूची जाती जन जाती अन्य दुरूबल बढ़ग कहने में उनको समय थोड़ी लगेगा कि अन्य दुरूबल बढ़ग है तो कानून तो यहां बन गया लूपोल भी दिखाई दे रहा है हमको दिख रहा है तो बड़े बड़े लोगों को क्यों नहीं दिख रहा होगा तो पॉइंट सिंपल है कि आर्टिकल 46 के अंतरगत जो है न यह लोग कह रहे हैं कि हमारे हैं इतने परसंट लोगों को ही हम बाहरी लोगों को काम नहीं देंगे हम अंदर वारी लोगों को ही काम देंगे तो यह बात कानून बना सकती है हलाकि सुप्रीम कोट वहां पर नजर रखे हुए रहता है तो इस बात को ध्यान दखेगा कि कोई भी कानून सुप्रीम कोट के जो नियाई का दिकार है जिसको बोलते हैं कि सुप्रीम कोट का एक पुरा का पुरा राइट है उससे बाहर नह नहीं कह सकते हैं, यहाँ पर यह ऐसा कर सकती है, यह कर डीपीएसपी में, आर्टिकल 47 क्या खाता है कि नुट्रिशन वैलू को उचा करना, यानि कि पोसाहार अस्तर और जीवन अस्तर को उचा करना, और स्वास्त में सुधार करने के लिए बात कर रहा है, यानि duty of estate, यहाँ पर लिखा हुआ है, state का duty है, करतब है, क्या the level of nutrition as standard of living and to improve public health, public health को improve करने के लिए, और जानते हैं, यह बराइंपॉटेंट है, आप किस तरीके से पोसाहार को जो midday meal बेगड़े होजना, हलाकि midday meal का योजना मूलत सिक्षा में सुधार के लिए किया गया था, कि गड़ी बच्चों को स्कूल में लाया जाए, लेकिन कहीं ने कहीं यह पोसाहार अस्तर को उठाने के लिए है, आप उनके पूरे मीन्यू देखेंगे, तो आपको अस्चर जोगा, इतने अच्छे तरीके से बिजाइन किया गया है, या लोगों को अनाज देना, उनके nutrition value को देखना, या उनके जीवनिस्तर को उठाने के लिए काम करना, आर्टिकल 40 काता है, किर्सी और पसुपालन का संगठन, यानि के और्गनाजिशन ऑफ एगरिकल्चर और अनिमेल हेस्ट बेंडरी यह बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, बस मैं मुझे 45, 46, 47 को लेकर के बहुत तरीके से बात करना था, तो यहां पे बात कर लिए, 48 आप लिख सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं आगे बढ़ता हूँ, 48 यह बहुत इंपॉर्टेंट है, 48 का यह बहुत इंपॉर्टेंट है, किसलिए 48 का यह इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यह पर्यावरण के सनक्षन की बात करता है और बन्न जीवों के सनक्षन की बात करता है और ठीक यही बात आपके fundamental duties भी करता है इसलिए important है यानि कि दोनों जगा आपको दिख रहा है और 48 का A भी कहता है पर्यावरण की सनक्षन और बन्न जीवों का सनक्षन और fundamental duties भी कहता है प्रणयाबरन का सनलक्षन और बंद जीवों का सनलक्षन की बात तो इसलिए इंपोर्टेंट हो जाता है ध्यान में रखेगा दो जगा है इसलिए और कंफ्यूज नहीं हुईएगा तो क्या कहता है कि प्रणयाबरन का सनलक्षन और संबर्धन बं तदा बंद जीवों की रक्षा करना यह इस्टेट का ड्यूटी है और इस्टेट ऐसा करती भी आप जानते हैं जो आप जानते हैं कि नेशनल पार्क बनाते हैं बाग को सनलक्षन के लिए कच्छवा के सनलक्षन के लिए गिद के सनलक्षन के लिए हाथी के सनलक्षन के लिए चीता के सनलक्षन के लिए और बहुत सारे सनक्षन के लिए कानून बनाया जा रहा है उसके उपर implementation होते हैं उसके positive result भी आते हैं बन देख लिए हमारे यहां बढ रहे हैं जो नया वला बन का सारे सनर्वेक्षन आया उसमें हमारे दो-तिन परसेंट बन का चेतरफल बढ़ गया है तो state करती है और यह दिखता कहा है दोको state करती है यह बात तो आप जानते हैं कि और उसे exam का question ही बनता है कि बाग के सनक्षन के लिए कब नियम बनाया गया भी विहार में examination होगा उसमें water conservation और water के लिए exam कोशन पुछा गया तो 1974 में तो इध्यान में रखियेगा कि यह सारे नियम बनाया जा रहे हैं लेकिन इस सारे नियम का बेस कहा है तो DPSP में आर्टिकल 48 का ए है इस बात को पच्छे तरीके से समझेगा 49 क्या कहता है राष्ट्रे महत के असमारकों और सस्थानों को बस्तों का समरक्षन यह भी बात state करती है आप जानते हैं कि किस तरीके से राष्ट्रे महत के बस्तों का लाल किला की सुरक्छा करना लाल किला तो जानते हैं हम जंडा पराते हैं हमारे प्रधान मंत्री और क्या मज़पर्दिस में उसकी सुरक्षा करना या भारत में जितने भी मonument मिंदिर है या जो भी पूराने है या नए बनाए गए है सब कि शृक्षा करना तो ये State ये करती है करती है ये इसको बहुत भी बेहतरिन तरीके से करती है आप इसको कभी किसी monuments में आप भूमने के लिए जाएंगे, आपको वहाँ पर दिख जाएगा, CISF के जमान दिख जाएंगे, वहाँ पर आपको government को official दिख जाएंगे, हो सकता है, ticket cartoon ते हुए आपको दिख जाएंगे, क्योंकि अंदर जाने के लिए ticket लगता है, उस पैसे से वहाँ का सं संरक्षन किया जाता है, तो ये सारे संरक्षन का जो अलग-अलग उपाय है, वह सारे किया जा रहे है, वह article 49 के तहद, article 50 क्या कहता है, ये कहता है कि किया पायलिका से नियापायलिका का पृथा की करण, article 50, ये है हमारे है, आप जानते है कि हमारे judiciary बिल्कुल independent है, तो article 50 सेल्फ रेगुलेटेड़ है यहां पे हर चीज उसके मन से होता है आप जानते हैं सुप्रीम कोट हाई कोट बनाएंगे तो हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से एंजयक लाया गया था और उसमें कहा गया था कि सरकार जो नहां स्थचेप करेगी नियापाइलिका के जो जज करें और यह करना जरूरी है क्योंकि कंगे कौन कारपाइलिका के गलती को नहीं समझे क्या तो यहां पर अलग होना बहुत जरूरी है तो इसको आप एक बार समझें का अच्छे तरीके से अर्टिकल 51 यह क्या कहता है यह कहता है अंतरराष्टो सांतिय और सुरक्षा के अव तो हम बहुत ज्यादा काम करते हैं सांती के लिए हम हर जगा सांती के लिए बात करते हैं हम आप इट फॉर्म जब से भारत अजाद हुआ है नेरू के जो नेरू जी का हिंदी-चीनी भाई-भाई का नारा था वहां से लेकर करके आज तक जुनाइंदर मोदी जी की सरकार है ह सरकार ने भारत में सांती और पूरे दुनिया में सांती को बढ़ावा दने के लिए काम किया है और इसके लिए हम सारे सरकारों को निवेदन करते हैं उनका बड़ा मतलब यह है कि नहीं आप सांती को बढ़ावा दने के लिए काम किये अरे हम बुद्ध के धरती वाले मुझे एप जी अब्दूल घुलाम साहब का एक बात रही है क्थ पर्मानू हथियार इसलिए बना रहे है कि ऊपने सांथी और चाहिए तो यह उपयान या तो इनका हो या ने उसलिए गूजान टेट लिशांतर हैरा, अटल विहारी बाचपेजी हमारे देश के परधान मंत्री थे तो यह बयान या तो उनका हो या उनका आप देख लिजेगा लेकिन अब्दुलकलाम जी का मैं यहां पर बात करना चाहूंगा तो यह बात हम लोगों ने कर लिया DPSP को लेकर के आर्टिकल 51 तक हमने बात कर लिया हमने रीट पढ़ा DPSP पढ़ा अब हम आगे एक बार बात कर लेते हैं fundamental duties को लेकर के जो की part 4 के एक अंतरगात आता है यहां से exam को question बहुत सारे पूछेगा है तो हम exam को question को एक बार देख लेकि यहां से कौन-कौन से exam को question पूछेगा है देखिए सबसे पहले तो fundamental duties के लिए करके जो question पूछेगा है वो सारी बाते मैं यहाँ पे लिखना शुरू करूँ सबसे पहले article क्या है? 4 का A है सबसे पहला point article आप लोग भी अपने copy में लिखेंगे ठीक है दूसरा point है कि fundamental duties को कब सामिल किया भारते समिधान में 42 बार समिधान संसोधन अधनियम के दोरह सामिल किया गया 40 second 42 बार समिधान संसोधन ठीक है तीसरी बात है कि कि सके recommendation पर सामिल किया गया तो originally 10 fundamental duties थे originally कितने थे 10 fundamental duties थे अभी कितने fundamental duty है अभी तो अभी 11 fundamental duties है कितने अभी 11 11 fundamental duties क्या है 11 तो 11 है education को लेकर के 11 duties है जो कि हम आगे पढ़ लेंगे 11 को किस सम्मिधान संसोदन से एड क्या गया तो 11 को सम्मिधान संसोदन अधियम 2002 के द्वारा इसे एड क्या गया 42 सम्मिधान संसोदन अधियम 1976 यहां पे होगा 1976 1976 के द्वारा fundamental duties को एड क्या गया article क्या है sorry part क्या है part 4a है sorry part 4a है sorry article है 51 का ए आर्टिकल है 51 का ए आर्टिकल ठीक है, Article 51 का यह है, तो मैं फिर से बता दू, आपको दिखा हुआ लिख रहा होगा, नहीं तो Hindi English वाले बच्चे लिख लीजिए, मैं बोल रहा हूं, ठीक है, और बाकी आप देखते हैं कि हम क्या-क्या बात करते हैं, सबसे पहले Article क्या है, Part क्या है, तो Part 4 का A है, कहां से लि फंडामेंटल डूटीज को USSR से, मेरी बात को अच्छे समझे, USSR से लिया गया है, दूसरी बात यहां पर यह है, कि फंडामेंटल डूटीज के Article क्या है, 51 का A, फंडामेंटल डूटीज का Part क्या है, 4 का A, ठीक है, उसके बाद किस ने रिकोमेंट किया था, तो स्वान सिंग स 1880 समझे, 1976 के दवारा जुरा गया, कितने फंडामेंटल डूटीज थे, औरीजनली दस थे, अब है कितने है, 11 है, 11 है, 11 फंडामेंटल डूटीज क्या है, तो एजुकेशन का है, बच्चों के स्कूल में नामांगन शुकूले करके है, 11 फंडामेंटल डूटीज को कब आइ आप इसको अपने कॉपी में लीख लीजिए ठीक है वीडियो को पीछे करके अब मैं फंडामेंटल ड्यूटी एक एक करके देखता हूं सबसे पहला फंडामेंटल ड्यूटी है संविधान का पालन करे उसके आधर्सों को और राष्ट्रिय ध्वज राष्ट्रिय गान का आधर करे राष्ट्रिय गान निशनल फ्लाइग निशनल अन्थम और रिस्पेक्ट दा आइडियल और इंसिचूशन ठेक है अभी बहुत ल और राष्ट्रिय गान की बात हो रहे है ति तो उसको समिधान सभा ने अडॉप्ट किया था और उस समिधान सभा को सिंगनेचर किया था दो सग्विधान सभा पे 284 लोगों ने सिंगनेचर किया तो आप हमारे देश के लोग हैं तो इसको गाने से आपको परहज गया है यह मानते हैं कि फंडामेंटल राइट में नहीं लिखा हुआ है यह मानते हैं कि इसको लिगली इंपोज नहीं किया गया है लेकिन यह भी तो मानिये कि इसको फंडामेंटल ड्यूटीज में लिखा ग यह दोनों हमारे लिए हमारा देश सी थरीके तो पहचान के लिए हमारा अपर डौन गढरा आए पूरे दुनिया जाने कि हम भी एक देश के रूप में exist करते हैं इनको देश के रूप में माननता देने के लिए तयार नहीं है बहुत सारे लोग तो ध्यान दीजेगा हमारा है और हम मानते हैं और हम देश के लिए हैं देश हमारा है ठीक है? चलिए दूसरा है तो चेरिस और फॉलो दो नोवेल आइडियल विच इंस्पार आवर निशनल स्ट्रगल और फ्रीडम यानि कि जो भारत के आजादी के भारत के सुतंदरता संघर्श के समय में जो हमारे बिचार जिस बिचारों के उपर हमने आजादी पाई थी उस बिचारों को हम संजो के रखे यानि कि सुतंदरता के लिए राश्टें दोने पेरित करने वाले आदर्सों को हिर्दय में संजो है उन आदर्सों को आदर्स क्या था? औहिंसा, सत, सत्यागरह, राष्टबाद ये आदर्स थे इन आदर्सों को ले करके हम आगे बढ़ाएंगे, हमारा देश, हमारा सब कुछ है, चलिए, तीन, आपको मता दे, अगर देश से आप लग होगा, तो आप कहीं के नहीं है, भारत की संप्रवुता, एकता और अखंडता की रक्षा करे, और उसे अक्छुन बनाया रखे, ठीक एफाया दर्ज करे, और भी बहुत सारी लीगली कुछ-कुछ बात करते हैं, कनिया कुमार जी, तो मैं आपको बताता हूँ कि चलो ठीक है, वो लीगली बात करते हैं, वीडियो में भी जो दिखाया गया है, वो भी सुना है लोगों ने, तो मैं ये कहता हूँ कि अगर ऐसा कोई भी मामला हुआ है, अगर नहीं भी हुआ है, तो भी अगर ये मामला उठा, तो उठने में ही गलती है, मतलब ये ऐसा क्यों हुआ, क्यों हम भारत के एक ताव खंडता को तोरने की बात करेंगे, सरजील इमाम एक इंसान है, जो उस दिन वीडियो बैरल हुआ था, जब दिल्ली में एक मामला चला था, है न, C.A. और C.A. कुले करके, तो उन्होंने कहा था कि नॉर्थ इस्ट को हम कट कर देंगे, अरे आपके मनमी ये बात है क्यों आती है, कैसे आप कट कर देंगे, आप सरकार से बरे तो नहीं हो सकते हैं, और फिर गोर्मेंट और फिर आप जनता है, आपके पास ताकत है, हम जानते हैं, जनता के पास बहुत ताकत होती है, इस समिधान को जनता नहीं अपनाया है, लेकिन यहाँ पर यह है कि एक अखंड भारत, एक अखंड कोई देश, आपके लिए बेनिफीसियल है, हमारे लिए बेनिफीसियल है, हम सब की परग सब्सक्राइब नहीं औरहें सबस्क्राइब सब्सक्राइब अगरें सभी लोगों में समर्श्ता हैं यह हार्मोनी की बात आगई promote harmony and spirit of common brotherhood, समरस्ता और सम्मान भातृत्तु की बात कर रहा है, ठीक है, सभी, और ऐसी पर्था का त्या करने की बात हो रहा है, जो इस्तिरियों के सम्मान के विरुद हो, माने इस्तिरियों के सम्मान की रक्षा करना भी आपका एक कर्तब है, ये भी बात आप सम्मान लीजे, ठीक है, तो इस्तिरियों का सम्मान करे, भाईचारा के साथ रहे, भातृत्तु के साथ रहे, आपका पांचवा ड्यूटीज है, छटा क्या कहता है, कि संस्किर्ती और गौरव साली के महत्तों को सम्झे, हमारी जो परंपरा है, हज़ारों सालों का, आप सुनेंगे कि हम पांच हजार साल, अरे हम पांच हजार नहीं, हम पच्चासो हजार साल पुराने देशा, आप पसान यूग का बात कीजिए, आप पसान यूग में देगे, भिंवित्का में वहं मिले बिंटिंग मिले है 450,000 परानी है हमारे संस्किर्ती में हम सिर्फ हरप्पा से जोरने हैं हरप्पा को 45 George是這樣 साल कैते हैं aussah 5000τε 50,000 साल Sansokirtा हमारी हरपपा एकदम से कोई भगवान आके नहीं बना गया था उससे पहले भी संस्कृति थी जिसको तामरपसान संस्कृति कहा जाता था और वहां से हरपपा संस्कृति का स्यूगीन संस्कृति बनी तामरपसान से पहले पासान संस्कृति थी और वो सारे संस्कृर्ति एक दूसरे से बन-बन करके यहां तक आया है तो हम पांस जार साल के हैं, हम तो पचास जार हैं तो लाखों साल पुरानी संस्किर्थी वाले लोग हैं तो हम संस्किर्थी की गौरवशली प्रंपरा को समझें और उसका production करे, हम वैसे लोग नहीं हैं, जो कहीं कहीं से कोई आया हमारा देश बना दिया, नहीं, हम पहले से बने बनाया है, बाहरी लोगों का सम्मान किया है, और अपना बना लिया है, हम वैसे देश है, चले ठीक है, प्राकिर्तिक पर्यावरान जिसके अंतरगत बन, जील जो की बात हमने आपने कहा था आपको, कि बन का सुरक्षा करना, प्राकिर्तिक का संरक्षन करना, जो DPSP में हमने पढ़ा था, वही बात 48A में, वही बात यहां पर कहरा है, कि to protect improvement and natural environment, including forest, lake, river, wildlife, and have compassion of living creature, जितने भी जीवित परानी है, सब के सुरक्षा की बात करे है, सब क दृष्टी को डिवलप करे, बैग्यानिक दृष्टी को डिवलप करे, scientific temper, human and spirit of inquiry of reform, यानि सुधार की बहावना का विकास करे, यह नहीं कि, अब जैसे मैंने आपको कहा, कि हमारी परंपरा जो है पचास जार, या लाखों साल पुरानी है, और उस परंपरा का अभी परंपरा बहुत पुरानी है, उसको गौरव की बात है, तो इसका मतलब यह नहीं कि, हम उस पर एस्टैग नहीं, यहाँ पर ठाहर जाए, अथमा वही कहता है कि, तुम ठाहरो नहीं, तुम सुधार की बी बात करो, अपनी गौरव साली परंपरा को देखो, और सुधार की अगर आपके परंपरा में गरवरी है, तो उसको सुधार लो, और अगर आपके परंपरा में परंपरा में नहीं है, तो उसको सुधार लो, और अगर आपके परंपरा में बैग्यानिक दृष्टी कोन है, तो बेलेंगुड है, उसको और बढ़ाओ, ठीक है, तो छठा जहा आप अपने प्रमप्रा पे आपको गोरभ साली एक इतिहांस बताता है, आठवा वही कहता है कि इसको सुधार भी करो और बैज्ञानिक सूंच भी डिवलप करो क्योंकि देश को आगे बढ़ाना है, आपको आगे बढ़ाना है, साइंस को आगे बढ़ाना है तो यह सारे है वह हमारे ही इसे सम्प्ति होती है रसल क्या है लोगों के मन में लगता हुए कि अरह यह तो सरकार की समप्ति है हमारी तो नहीं हिए हमारे जेब तो कुछ दूर जीए नहीं कितने बड़न व्यवकूप है आप जो समान खरीते हैं आपको टेक्स भरना होता है इंडारेक्ट टेक्स उसको कहते हैं और डारेक्ट टेक्स जो भरते हैं वो तो भरते ही है तो आपके द्वारत दिये गए पैसे से ही वो समान बनता है सरकार को कहां से पैसा आएगा बताओ कहां से पैसा आएगा बेसु बैंक जिंदा रहना है कि हमको अनुदान, अनुदान का मतलब भीख होता, इस बात को समझेगा. हलाकि ये बात थ्दोट सा अलग हो गया, लेकिन अनुदान पे जिंदा रहना बहुत अच्छी चीज नहीं होती है, हमारा प्रोसी देश बहुत-बढ़ा एंदान तो वह उसको दुनिया आप आपको बतायाते हैं इंटरनेशन रिलेशन अगर पढ़ेंगे तो जो हमारा प्रोसी देश है जो हमसे भाईचारा रखने की कोशिस कर रहा है तो वह अनुदान पर अगर जिन्दा है तो उसको दुनिया के देश बहुत बेहतर देश मानते भी नह जब तक आप अपने पेरों पे खड़ा हो करके अपने लिए कुछ काम नहीं करेंगे तब तक दुनिया आपको सलाम नहीं करेंगी दसवा क्या कहता है बेक्तिक और सामोई गतिविजी सभी छेतरों में उतकर्ष के और बढ़ने का सतत प्रयास करें जिसे राष्ट की प्रगत के माध्यम से लोगों को इंटर्टेंड किया है और अपनी उपलबधी को हासिल किया है तो इससे देश की उपलबधी हुई है पूरा देश जानता है कि सचितना नुकर भारत का है और भारत में एक सचितना नुकर बिराट कोली मरीन सिंधुनी राहु दरविर जैसे पिलिय हैं फिर हमारे और भी बेग्जानिक है, या जो भी अलग-अलग Crispy से जुर्य हुए हमारे पास बहुगूना जी थे जिनका द्यान्थ हो गया जो पर्यावरन को सरफ छापले करके काम कर proces भड़ बहुत हैं मारे पास बहुत बड़े-बड़े लोग हैं मेरे का अगया इसकी बात ने किया था यह ग्यारवे को जोड़ा गया है, कैसे जोड़ा गया है? 66-67-67-2002 के जोड़ा दया गया है और ये क्या है? 6-14 वर्स के आई हूँ के बच्चों को अपने बच्चों को अपसरोप लब्द कराना है ये भारत के पैरेंट का काम है Who is the parent or guardian to provide opportunity or education to his child or in the case may be ward between the age of 6 and 14 तो ये पैरेंट का अधिकार है कि अपने बच्चों को वो सिख्चा परदान करे 66-67-67-2002 के द्वारा एक ग्यारवे को जोड़ा गया है इस बात को अप अच्छे तरीके से देखिएगा तो ये हमारा fundamental duties इससे पहले हम लोगों ने DPSP पढ़ा उससे पहले हमने REIT पढ़ा तो आज के कलास में REIT, DPSP और fundamental duties इन तीन ओगों हमें एक साथ समाहित कर लिया है कलास को अच्छे तरीके से देखिएगा कमेंट करेंगे और एक्जाम का कोश्चन सॉल्व करेंगे एक्जाम का कोश्चन अगर सॉल्व नहीं होगा तो आप हमें कमेंट करेंगे एक बात ध्यान रखिएगा fundamental duties के पारे में जो हमने सुरू में लिखा है उसको आप अच्छे तरीके से समझ लिजएगा यहां से कोश्चन बहुत बारा है बहुत बारी मतलब unlimited time आया है यह बहुत important है तो वीडियो को पीछे ले जाकर के सब को अच्छे से लिख लिजएगा मैं लिख नहीं पाया हूँ उसके लिए sorry है लेकिन आपके notes में साधीय मिल जाएगा तो मैं देखता हूँ ठीक है? तो thank you thank you very much